आज के हमारे इस video का topic how do we connect a RCCB in house wiring, मतलब कि हम हमारे घर में RCCB का कनेक्शन कैसे करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने दो तरीके की सिचुएशन आ सकती है। एक सिचुएशन आ सकती है जिसके अंदर हमको MCB के साथ में RCCB का कनेक्शन करना है, और सेकंड सिचुएशन हमारे सामने ये आ सकती है कि हमारे पास कोई MCB नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक आइसोलेटर है और आइसोलेटर के साथ में हमें RCCB का कनेक्शन करना है। तो दोस्तों इन दोनों ही केस में RCCB का कनेक्शन कैसे किया जाता है वो आज के इस वीडियो के अंदर हम जान लेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों RCCB का कनेक्शन करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है और इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ पॉइंट बता दूं जो कि कई लोगों के मन में कंफ्यूजन रहते हैं। सबसे पहला पॉइंट कि RCCB का कनेक्शन करने के लिए क्या हमें हमारे घर में अर्थिंग की आवश्यकता है या नहीं। तो दोस्तों आपके घर पे अर्थिंग नहीं है तो भी आप RCCB का कनेक्शन कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको RCCB पूरी सुरक्षा देगी जैसे वो नॉर्मल कंडीशन में देती है। इसके अलावा दोस्तों एक और दूसरा पॉइंट, कई लोगों के मन में यह भी क्वेश्चन रहता है कि अगर मैं मेरे घर पे RCCB को लगा रहा हूँ तो फिर मुझे घर में MCB लगानी है या नहीं लगानी। तो दोस्तों आपको आपके घर पे MCB जरूर से लगानी है, चाहे आप RCCB को लगाओ या नहीं लगाओ। आपको मैं एक लाइन के अंदर इन दोनों की विशेषता अगर बताऊं तो सिंपल सी बात यह है कि हमारी जो MCB होती है उस MCB का काम क्या होता है, हमारे घर में जितने भी इलेक्ट्रिकल के उपकरण लग रहे हैं ना उन सभी को सुरक्षा देना, चाहे वो हमारे घर की टीवी हो, फ्रिज हो, हमारे वॉशिंग मशीन हो, हर चीज़ को सुरक्षा जो देगी इलेक्ट्रिकल के उपकरण को वो देगी हमारी MCB। और सेकेंड चीज़, जब हम RCCB की बात करते हैं तो RCCB किसे सुरक्षा देती है, RCCB हमें सुरक्षा देती है, मतलब कि ह्यूमन को प्रोटेक्शन देती है। किस चीज़ से सुरक्षा देती है, तो वो देती है हमें इलेक्ट्रिकल के शॉक लगने से, मतलब कभी हमें करंट का झटका ना लगे उससे हमें सुरक्षा देगी RCCB। तो अब आपको क्लियर हो गया कि हमको MCB भी लगाना जरूरी है क्योंकि हमको हमारे इलेक्ट्रिकल के उपकरण की भी सुरक्षा चाहिए, और सेकंड चीज हमको RCCB भी लगाना जरूरी है क्योंकि अगर हमने RCCB नहीं लगाई तो हमें इलेक्ट्रिकल का शॉक लगने का खतरा रहेगा। तो उम्मीद है कि अब आपके यह दोनों ही क्वेश्चन पूरी तरीके से क्लियर हो गए होंगे। अब इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट हम डायरेक्ट आ जाते हैं हमारी वायरिंग के ऊपर कि आखिर हम इन दोनों की वायरिंग किस तरीके से घर में करेंगे। तो दोस्तों घर में वायरिंग करना काफी ज्यादा आसान है। सबसे पहले यहाँ पे मैं जो बना रहा हूँ ये बना रहा हूँ मैं हमारा मीटर, मतलब हमारा जो इलेक्ट्रिकल की जो सप्लाई आती है, जो हमारे गवर्नमेंट की सप्लाई आती है वो मीटर के अंदर आती है, फिर मीटर से ही हमको आउटपुट में इलेक्ट्रिकल की सप्लाई मिल जाती है। तो ये हमको इलेक्ट्रिकल में एक फेस मिल गया और एक न्यूट्रल मिल गया गवर्नमेंट की तरफ से। अब दोस्तों ये हमको फेस और न्यूट्रल तो मिल गया। अब यहाँ पर हमको सबसे पहले किस चीज को कनेक्ट करना है, यहाँ पे हम सबसे पहले RCCB को लगाएंगे या फिर MCB को लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक सिंपल सा आंसर ऐसा है कि अगर आप आपके घर पे एक 2 पोल की MCB का उपयोग कर रहे हो, ठीक है, कितनी पोल की, 2 पोल की MCB, जिसके अंदर हम फेस भी जोड़ सकते हैं और न्यूट्रल भी जोड़ सकते हैं। तो अगर आप आपके घर में 2 पोल की MCB को यूज कर रहे हैं तो सबसे पहले आप क्या लगाएंगे, MCB को लगाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसी तरीके के कनेक्शन करके आपको बता देता हूं कि जब आप 2 पोल की MCB का उपयोग कर रहे हो तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक MCB को लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे एक MCB को लगाया और जो हमारा जो फेस और न्यूट्रल है वो सबसे पहले हम MCB के अंदर लगा देंगे। तो MCB के अंदर अब हमारा फेस और ये न्यूट्रल दोनों चीज आ चुकी है। अब इसके बाद में दोस्तों क्या होता है, हम MCB को ऑन करते हैं और आउटपुट में हमको क्या मिल जाता है, एक फेस मिल जाता है और एक न्यूट्रल मिल जाता है। अब इस फेस और न्यूट्रल को हमको क्या करना है, RCCB के अंदर जोड़ना है। अब दोस्तों कई लोगों के मन में यहाँ पे ये भी क्वेश्चन रहेगा, RCCB में ऊपर जोड़ूं या फिर नीचे जोड़ूं। इसके अलावा एक और क्वेश्चन ये भी रहेगा कि मैं फेस इस साइड जोड़ूं या इस साइड जोड़ूं। तो दोस्तों देखिए, अगर आपकी RCCB में कहीं पे लिखा हुआ है कि आप फेस इधर जोड़ो, न्यूट्रल इधर जोड़ो, तो आपको उसके हिसाब से ही जोड़ना है। लेकिन अगर आपके RCCB में कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है, जैसे कि इस RCCB में कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है, जो भी नई एडवांस जो RCCB आ रही है उन पर नहीं लिखा होता है, तो अगर नहीं लिखा हुआ है तो आप इसमें फेस इधर भी जोड़ सकते हो, इधर भी जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसी के साथ में सेकंड सवाल कि हमारा जो इनकमिंग है, जो हमारा MCB से आ रहा है, वो मैं ऊपर जोड़ूँ या नीचे जोड़ूँ? तो दोस्तों इसका जवाब भी काफ़ी सिंपल है। अगर आपकी RCCB में लिखा हुआ है कि हमको इधर लाइन जोड़नी है और ऊपर लोड जोड़ना है तो आप उसी तरीके से जोड़ेंगे। लेकिन इस RCCB में कहीं पे भी लाइन लोड नहीं लिखा हुआ है, कहीं पे 0 1 लिख के भी हमको शो नहीं कर रखा है, तो मैं कहीं पे भी इसमें इनकमिंग जोड़ सकता हूँ और कहीं से भी मैं इसमें आउटपुट निकाल सकता हूँ। तो जैसा मेरे लिए ईजी रहेगा वैसा मैं इस RCCB में जोड़ सकता हूँ। तो अभी मेरे इस केस में क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक RCCB को लगा देता हूँ और जो मेरी MCB से जो सप्लाई मिली वो MCB की सप्लाई मैं डायरेक्ट RCCB में लाके जोड़ देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने RCCB लगा दी और फेस और न्यूट्रल मेरा RCCB के अंदर आ गया। और RCCB को जैसे ही मैं ऑन करता हूँ तो ये RCCB face और ये न्यूट्रल मुझे मिल जाता है। अब दोस्तों यह जो मेरा फेस न्यूट्रल है, इस फेस न्यूट्रल को मैं हमारे नॉर्मल वायरिंग की तरह ही यूज में ले सकता हूँ। अगर मेरे घर में कई सारी मैंने सिंगल पोल की MCB लगा रखी है तो मैं इस फेस को वहाँ पे कॉमन दे दूंगा और न्यूट्रल जो है न्यूट्रल हमारे डायरेक्ट इलेक्ट्रिकल के उपकरण में चले जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी पहली वायरिंग हो चुकी है, जिस केस में हमारे पास में एक MCB थी। अब दोस्तों इसके बाद में हमारी सेकंड वायरिंग की बात कर लेते हैं कि आपके पास में एक 2 पोल की MCB नहीं है, आपके पास सिर्फ सिंगल सिंगल पोल की ही MCB है। तो अब इस केस के अंदर आप RCCB का कनेक्शन किस तरीके से करेंगे? तो दोस्तों इस केस में भी हमारा RCCB का कनेक्शन करना काफी ज्यादा आसान है। तो आपको क्या करना है, जो मीटर से हमारा फेस न्यूट्रल हमें मिला है, सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसको हमारे RCCB के अंदर डाल देंगे। इसके अलावा दोस्तों अभी हम बात करें कि हमारे पास में MCB नहीं है, इसलिए हम डायरेक्ट RCCB को जोड़ रहे हैं। किसी किसी केस में ऐसा होता है कि हमारे पास में आइसोलेटर रहता है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, तो उस केस में हमारी जो पूरी वायरिंग है वो सेम ऐसी की ऐसी रहेगी, पर यहाँ पे जो MCB है, इस MCB की जगह आपका आइसोलेटर आ जाएगा। मतलब कि RCCB से पहले आप आइसोलेटर को लगा लेंगे। अब इसके बाद में हम तीसरे नंबर पे बात कर रहे हैं कि हमारे पास में ना MCB है ना हमारे पास में आइसोलेटर है, तो हम कनेक्शन कैसे करेंगे। तो दोस्तों ये कनेक्शन सिंपल सा ऐसा है कि हमारा जो मेन लाइन का वायर आ रहा है वो मेन लाइन का वायर सबसे पहले हमारी RCCB के अंदर जाएगा इनपुट में, और RCCB जो आउटपुट मिलेगा वो हमको मिल जाएगा, एक फेस मिल जाएगा और एक न्यूट्रल मिल जाएगा। तो ये हो गया मेरा फेस और ये हो गया मेरा न्यूट्रल। अभी जो फेस न्यूट्रल है, इस फेस न्यूट्रल को मैं क्या करूंगा, हमारी जो कई सारी सिंगल पोल की MCB लग रही है उस MCB में हमारे इस फेस को लगा दूंगा और हमारा जो न्यूट्रल है वो न्यूट्रल हमारे सभी कमरों में कॉमन चले जाएगा। तो इस तरीके से आप आपकी तीनों कंडीशन के अंदर RCCB का कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि अब आपको इस वीडियो के माध्यम से MCB और RCCB के कनेक्शन से जुड़े सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। आपको यह वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल जुड़ा तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अगर आप hindi में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।